नमस्ता दोस्तों स्वागत है आप सब्सक्रा हमारे करेंट इसके सेशन में आज हम जो हमारा सेशन है करेंट इसका है इसमें जो हमारे रास्वंडल केल हुए थे और एश्याई खेल हुए थे 2018 में उनी से रेडिट कोईशन के वरियां पर देखने जा रहे हैं के लिए स्टार्ट करते हैं एश्याई खेलों के साथ तो इस वार के जो एश्याई खेल हुए थे वो कौन से थे 18 एश्याई खेल थे तो 18 में एश्याई खेल 2018 कहां आयोजित हुए थे आप्शन है आपके पास A भारत B जापान C इंडोनेशिया तो इसका सही जवाब है C इंडोनेशिया तो इंडोनेशिया के जकारतां में हमारे 2018 के एश्याई खेल आयोजित हुए अगला पुशन है 2022 के एश्याई खेल कहां आयोजित हुए यनि 2022 में कौन सा देश बेजबनी करेगा एश्याई खेलों की आप्शन A है भारत आप्शन B है जापान आप्शन C है चीन और इसका सही जवाब है आप्शन C चीन तो चीन जो है वो 2022 में जो एशियाई खेर होंगे यानि जो 19 में एशियाई खेर होंगे उनका आयोजन कहां होगा चीन में होगा अगला कुशन है एशियाई खेर 2018 में कुल कितने देशों ने भाग लिया आप्शन A है 25, आप्शन B 50 या पिर 57 इसका सही जवाब है आप्शन A 45 तो 45 देशों में कुल भाग लिया है किसमें एशियाई खेर 2018 अगला प्रेशन है भारत की वो से कुल कितने अथलिटों ने इसमें भाग लिया था जो 2018 के एशियाई खेर हुए थे उसमें भारत की तरफ से कुल कितने अथलिटों ने भाग लिया था आप्शन के है 527, आप्शन B है 552, आप्शन C है 752, इसका सही जवाब होगा आप्शन B 500 बहाग तर तो पांसो बहाग तर फुल जो एथलिट थे भारत के शामिल हुए थे एशियाई के दोसा रठावाग तो जो इस बार दोसा रठावाग जो रास्ट्रोंडल खेल हुए थे वो 21 रास्ट्रोंडल खेल थे तो इसका आयोजन कहां हुआ था यह पैरा परिशन हमारे पास रास प्रत्रोंड तो इसका जो सही जवाब है वो है, ऑप्षन भी ऐस्ट्रेलिया थे तो आपको बतातें कि भारत है यही इसमें 46 पदक प्राप्त किये थे भारत में 66 पदर प्राफ्ट गरते भारत तीसरे इस्थान पर रहा था तो आप्शन सी जो है इसका प्रतिय इस्थान गीर सही हुद रहेबा एहले स्थान पर आस्ट्रेलिया रहा था और दूसरे स्थान पर इंगलेंड था चलिए साथवा प्रशन है रास्ट्रेल खेल 2018 में भारत का ध्वजवाहक था कौन था भजवाहक तो देखेए ध्वजवाहक दो बार बनाए रहते हैं एक बार जब खेल का आयोजन होता है स्टार्टिंग में और जब समापन समारण होता है उसमें तो जब आयोजन हुआ था स्टार्टिंग हुए थी तो आयोजन में समारण होगा था उसमें जो ऑप्शन भी है पीवी संदू पीवी संदू जो है उन्होंने बजवाहक की घुंदर नहीं थी और समापन कालिकरन हुआ था उसमें जो थी एंसी मेरी कॉम जो थी उन्होंने ध्वजवाहक का रोल अग 18.8 और से में किस खेल को पुणहें चांब किया गया है डास्मीलन के 2018 के 2008 को पुणहें शामिल क्या गया था मतलब पहले उसपेल को हटा दिया गया था लेकिन 2018 से वापस उसके को शामिल कर लिया गया है option A basket ball, option B volleyball या option C judo तो इसका सही जवाब है option A basket ball तो basket ball को दुबारा से शामिल किया गया है इसमें बास्केट बॉल को पहले हटा दिया गया था इसली बार जाने कि जो 20 ले राष्ट में खेल होए थे उसमें बास्केट बॉल शामिल नहीं था question number 9, राष्ट मंडल खेल 2018 में भारत के स्वर्ण पदक कितने थे तो option A है 25, option B 66, option C 27 तो भारत के जो टोटल पदक थे वो तो ये 66, जिन में से 56 स्वर्ण पदक थे तो इसका option जो है B option सही हो जाएगा तो कुल कितने पदक जीते थे भारत में इसमें 26 पदक जीते थे स्वर्ण पदक, टोटल 66 पदक थे अगरा प्रशन है, प्रशन में 10, 2022 के राष्ट मंडल खेलों की मेंजवानी किसे सौपी गई है option A England, option B दक्षन अफरीका या option C अमेरिका तो इसका सही जवाब हो जाएगा option A England तो जो 22 में राष्ट मंडल खेलों होगे 2022 में होगे और उसकी में जवानी England करेगा अगला प्रशन है, प्रशन में 11, 2018 राष्ट मंडल खेलों का शुभंकर था option A अतुम, option B काका, option C बोरो भी तो आपको बता दें जो option A और B है अतुम और काका ये दोनों शुभंकर थे इसके जो हमारे एशिया ही खेल होगे थे 2018 में उसके और बोरो भी जो है वो शुभंकर था किसका 2018 राष्ट मंडल के रोखा तो option C जो है वो सही उदाएगा तो बोरो भी था शुभंकर इसका 2018 पी जो राष्ट मंडल के रोखा अगला प्रस्ट में प्रस्ट नमर 12 राष्ट मंडल खेल महासर्ण की अध्यक्ष कौण है तो option A लूईस मार्टिन बी टेलर रक्ट ऑप्शन C फ्लोडा डफी उसका सही जवाब है option A लूईस मार्टिन लूईस मार्टिन जो है वो राष्ट मंडल खेल की महासर्ण है अच् प्रज़ीय केल 2018 के उलगाटन समारों में भारत की अगवाई किसने की? आप्शन ए ब्रज घुषण शरण, आप्शन B, नीरजचोपडा, आप्शन C, नीरजचोपडा, उन्होंने भारत की अगवाई की ती उलगाटन समारों में? और उनके पीछे तो चल रहे थे वो थे ब्रज भूशन शरण तो इसका अंसर जो है वो होगा option B जो है हमारा नीरज चोपड़ा जो अगवाई गरी थी भारतिय दल की वो किसे नीरज चोपड़ा गरी थी जो कि भाला पैट के खिलाड़ी तो यह हमारे आज के questions थे जो हमारे एशियाई खेल और रास्वंडल खेलों से संब्धित थे तो इससे important जोतने भी questions हो सकते थे वो मैंने यहां पर ला दिये हैं हमारा अगला वीडियो जो होगा वो फीफा बड़कप के उपर होगा और उसके बाद हम और वीडियो करण्ट के important questions हो सकते हैं उन्हें cover करेंगे ताकि आपके आने वाले exams में आपको फूरा फायता मिल सकते हैं अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसको share करना आप भूले लाइक करें और आपके अगर तुछ comments है तो आप comments को जीरूब दे Thank you very much